रुद्राक्ष माला पहनने के फायदे, जानिए एक मुखी और पांच मुखी रुद्राक्ष के बारे में। Sadhguru रुद्राक्ष के बारे में और एक असली रुद्राक्ष के इस्तेमाल के महत्व के बारे में बता रहे हैं। वे हमें पांच मुखी रुद्राक्ष पहनने के फायदे और एक मुखी रुद्राक्ष के महत्व के बारे में बता रहे हैं। रुद्राक्ष क्या है? रुद्राक्ष इलाओकार्पस गैनेट्रस पेड़ का बीज है और यह एक आध्यात्मिक साधक के जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विभिन्न तरह के मनकों और उनके लाभ के बारे में बता रहे हैं, जिनमें पंचमुखी और एकमुखी रुद्राक्ष शामिल हैं। रुद्राक्ष एक खास तरह के पेड़ का बीज है। ये पेड़ आमतौर पर पहाड़ी इलाकों में एक खास ऊंचाई पर, खासकर हिमालय में पाए जाते हैं। अफसोस की बात यह है, लंबे समय से इन पेड़ों की लकड़ियों का रेल की पटरी के नीचे बिछाने में इस्तेमाल होने की वजह से आज देश में बहुत कम रुद्राक्ष के पेड़ बचे हैं। आज ज्यादातर रुद्राक्ष के पेड़ नेपाल, बर्मा, थाईलैंड या इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। दक्षिण भारत में पश्चिमी घाट के कुछ इलाकों में भी ये पेड़ हैं, लेकिन सबसे अच्छी गुणवत्ता के रुद्राक्ष हिमालय में एक ऊंचाई के बाद मिलते हैं, क्योंकि मिट्टी, वातावरण और हर चीज का प्रभाव इस पर पड़ता है। इन बीजों में एक बहुत विशिष्ट स्पंदन होता है। आपको कौन सा रुद्राक्ष पहनना चाहिए? एक मुखी, पंचमुखी या और अधिक मुख वाले रुद्राक्ष? किसी मनके में एक मुख से लेकर 21 मुख तक हो सकते हैं। वे अलग अलग उद्देश्य के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, तो किसी दुकान से कैसा भी रुद्राक्ष खरीदकर शरीर पर धारण करना ठीक नहीं होगा। गलत तरह का रुद्राक्ष व्यक्ति के जीवन में खलल पैदा कर सकता है। बहुत से लोग एकमुखी को, जिसमें सिर्फ एक मुख होता है, पहनते हैं क्योंकि वह बहुत शक्तिशाली होता है। आपके खुद के कई चेहरे होते हैं। जब आपके कई चेहरे हों और आप एकमुखी पहनते हैं तो आप मुसीबत को बुला रहे हैं। लोग कहते हैं कि अगर आप एकमुखी पहनते हैं तो आप 12 दिन में अपना परिवार छोड़ देंगे। आप अपना परिवार छोड़ते हैं या नहीं, मुद्दा यह नहीं है। बात बस इतनी है कि यह आपकी ऊर्जाओं को ऐसा बना देगा कि आप अकेले होना चाहेंगे। यह आपको दूसरे लोगों के साथ मिलनसार नहीं बनाता। अगर आप दूसरे तरह के रुद्राक्ष पहनना चाहते हैं तो सबसे अच्छा होगा कि आप इसे किसी ऐसे व्यक्ति से ग्रहण करें जो इन चीजों को जानता है, न कि बस दुकान से खरीदकर अपने ऊपर डाल लेना। पंचमुखी रुद्राक्ष सुरक्षित होता है और यह पुरुषों, महिलाओं और बच्चों, हर किसी के लिए अच्छा है। यह सामान्य खुशहाली, स्वास्थ्य और स्वतंत्रता के लिए है। यह आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है, आपकी तंत्रिकाओं को शांत करता है और स्नायु तंत्र में एक तरह की शांति और सतर्कता लाता है।
चौदह साल से छोटे बच्चे शानमुखी यानी छह मुखों वाला रुद्राक्ष पहन सकते हैं। यह उनको शांत और एकाग्र बनने में सहायता करेगा। सबसे बढ़कर उन्हें बड़ों से सही किस्म की परवाह मिलेगी। गौरी शंकर एक खास किस्म का रुद्राक्ष होता है जो आपकी ईडा और पिंगला के बीच संतुलन लाता है। आमतौर पर लोग मानते हैं कि यह उनके लिए संपन्नता लाएगा। संपन्नता का मतलब जरूरी नहीं कि बस पैसा ही हो। यह कई तरीकों से आ सकती है। हो सकता है कि आपके पास कुछ न हो, लेकिन फिर भी आप अपने जीवन में संपन्न हो सकते हैं। अगर आप एक संतुलित व्यक्ति हैं और आप अपने जीवन में समझदारी से काम करते हैं, तो संपन्नता आ सकती है। यह तब होता है जब ऊर्जाएं अच्छे से काम करती हैं। एक गौरी शंकर आपकी ईडा और पिंगला को संतुलित और सक्रिय बनाता है। अगर आपने अपने जीवन को शुद्ध करना चुना है, तो उसके लिए एक रुद्राक्ष एक अच्छा साधन और सहायक है। यह इस मार्ग में थोड़ा सहारा देता है। जब कोई आध्यात्मिक मार्ग पर चलता है, तो वह स्वयं को उन्नत करने के मार्ग में हर छोटे सहारे को इस्तेमाल करना चाहता है, और यह निश्चित रूप से एक बहुत अच्छा सहारा है। एक गुरु आमतौर पर एक रुद्राक्ष को विभिन्न तरीकों से अलग-अलग तरह के लोगों के लिए ऊर्जान्वित करते हैं। पारिवारिक स्थितियों वाले लोगों के लिए इसे एक तरह से ऊर्जान्वित किया जाता है। अगर आप एक ब्रह्मचारी या सन्यासी होना चाहते हैं तो इसे एक बिल्कुल अलग तरह से ऊर्जान्वित किया जाता है। एक खास तरह से ऊर्जान्वित किए गए रुद्राक्ष को पारिवारिक स्थितियों के लोगों को नहीं पहनना चाहिए। एक ऐसे व्यक्ति के लिए जो हर समय घूमता रहता है और विभिन्न जगहों पर खाता और सोता है। रुद्राक्ष एक बहुत अच्छा सहारा है क्योंकि यह आपकी अपनी ऊर्जा का एक सुरक्षा कवचा बना देता है। आपने ध्यान दिया होगा कि जब आप एक नई जगह पर जाते हैं, कभी आपको आसानी से नींद आ जाती है, जबकि किसी दूसरी जगह पर आपको नींद नहीं आती, चाहे आप कितना ही थके हों। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके आसपास की स्थिति आपके किस्म की ऊर्जा के लिए अनुकूल नहीं है, यह आपको स्थिर नहीं होने देती। साधुओं और सन्यासियों के लिए, चूंकि वे लगातार घूमते रहते थे, तो जगहें और स्थितियां उन्हें परेशान कर सकती थीं। उनके लिए एक नियम था कि कभी अपने सिर को उसी जगह पर दोबारा नीचे न रखें। आज एक बार फिर लोगों ने अपने व्यापार या पेशे के कारण विभिन्न जगहों पर खाना और सोना शुरू कर दिया है, तो यहाँ रुद्राक्ष सहायक हो सकता है। एक और चीज है, जंगल में रह रहे साधु और सन्यासी बस किसी भी पोखरे से पानी नहीं पी सकते थे, क्योंकि कई बार प्रकृति में पानी कुछ खास गैसों से जहरीला या दूषित बन सकता है। अगर वे उसे पी लें तो यह उन्हें अपंग कर सकता है या मार भी सकता है। अगर पानी के ऊपर एक रुद्राक्ष को लटकाया जाता है तो अगर पानी अच्छा है और पीने योग्य है, तो यह घड़ी की सुई की दिशा में घूमेगा।
अगर यह जहरीला है तो यह विपरीत दिशा में घूमेगा। भोजन की गुणवत्ता को जांचने का भी यही तरीका है। अगर आप इसे किसी पॉजिटिव प्राणिक खाद्य पदार्थ पर लटकाते हैं तो यह घड़ी की सुई की दिशा में घूमेगा। अगर आप इसे निगेटिव प्राणिक खाद्य पदार्थ पर लटकाते हैं तो यह उल्टी दिशा में घूमेगा। रुद्राक्ष माला के लिए क्या नियम है? आमतौर पर मनकों को एक माला के रूप में पिरोया जाता है। पारंपरिक रूप से यह माना जाता है कि मनकों की संख्या 108 प्लस 1 होनी चाहिए। अतिरिक्त मनका बिंदु की तरह है। माला में हमेशा एक बिंदु होना चाहिए, वरना ऊर्जा चक्रीय हो जाएगी और जो लोग संवेदनशील हैं उन्हें चक्कर आ सकते हैं। एक वयस्क को चौरासी प्लस एक बिंदु से कम मनकों की माला नहीं पहननी चाहिए। उससे ज्यादा कोई भी संख्या ठीक रहेगी। जब आप उन्हें पिरोएं तो सबसे अच्छा होगा कि उन्हें एक रेशमी धागे में या सूती धागे में पिरोया जाए। अगर आप इसे धागे में पहनते हैं तब हर छह महीने पर धागे को बदलना अच्छा रहता है, वरना एक दिन धागा टूट सकता है और आपके 108 मन के हर जगह बिखर जाएंगे। अगर आप चाहें तो तांबे या सोने के तार में पिरो सकते हैं, यह ठीक है, लेकिन ज्यादातर समय होता यह है कि आप पिरोने के लिए इसे किसी सुनार के पास ले जाते हैं। जब सुनार सोने के तार से या जिस किसी तार से गांठ बांधता है, आमतौर पर वे इन्हें बहुत करीब रखकर कसकर बांध देते हैं और मनका अंदर से टूट जाता है। मैंने देखा है, सुनार को यह बताने के लिए लोगों से कहने के बावजूद, जब वे इसे दिखाने के लिए मेरे पास वापस लाते हैं, तो लगभग 30-40% मौकों पर वे टूटे हुए होते हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप यह सुनिश्चित करें कि माला में मनके ढीले हैं। इन्हें बहुत करीब रखकर नहीं बांधना चाहिए, क्योंकि अगर दबाव के कारण यह अंदर से टूट जाता है तो यह किसी काम का नहीं है। माला को हर समय पहना जा सकता है। आप नहाते समय भी पहने रह सकते हैं। अगर आप ठंडे पानी से नहाते हैं और किसी केमिकल साबुन का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो इसके ऊपर से बहकर निकले पानी का आपके शरीर पर से बहना विशेष रूप से अच्छा है। लेकिन अगर आप किसी केमिकल साबुन और गर्म पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यह भंगुर बन जाता है और कुछ समय बाद चटक जाएगा। तो ऐसे मौकों पर इसे पहनने से बचना बेहतर होगा। असली रुद्राक्ष माला कैसे मिलेगी? पारंपरिक रूप से मालाओं को हमेशा ऐसे लोगों के द्वारा बेचा जाता था जो इसे अपने जीवन के एक पवित्र कर्तव्य की तरह मानते थे। पीढ़ियों से उन्होंने सिर्फ यही किया, इसी से उन्होंने अपनी जीविका चलाई। लेकिन मूल रूप से इसे लोगों को देना एक पवित्र कर्तव्य की तरह था। लेकिन जब मांग बहुत बढ़ गई तो व्यापार बीच में आ गया। आज भारत में एक और मनका उपलब्ध है जिसे भद्राक्ष करते हैं और यह जहरीला बीज है जो उत्तर प्रदेश, बिहार और उन इलाकों में काफी उगता है।
देखने में ये दोनों बीज एक से दिखते हैं, आप अंतर पता नहीं कर सकते। अगर आप इसे हाथ में लेते हैं और अगर आप संवेदनशील हैं, सिर्फ तभी आपको अंतर पता चलेगा। इसे शरीर पर नहीं पहनना चाहिए, लेकिन इन्हें कई जगहों पर असली मनकों की तरह बेचा जा रहा है। तो यह महत्वपूर्ण है कि आप अपनी माला एक विश्वसनीय स्रोत से प्राप्त करें। यह नकारात्मक ऊर्जाओं के खिलाफ एक कवच की तरह है। नकारात्मक ऊर्जाओं को किसी दूसरे को हानि पहुंचाने के लिए इस्तेमाल करना कुछ लोगों के लिए संभव है। यह अपने आप में एक पूरा विज्ञान है। एक वेद, अथर्ववेद, पूरा इसी बारे में है कि ऊर्जाओं को अपने लाभ के लिए और किसी दूसरे की हानि के लिए कैसे इस्तेमाल करें। अगर कोई व्यक्ति, जिसे इस पर दक्षता प्राप्त है, इसे इस्तेमाल करना चाहता है, तो तमामों चीजें भयंकर दुख और मौत तक दी जा सकती है। रुद्राक्ष इसके खिलाफ एक किस्म का कवच है। आपको लग सकता है कि कोई आपके खिलाफ नकारात्मक चीजें नहीं करेगा, लेकिन जरूरी नहीं कि इसका लक्ष्य आप हो। मान लीजिए किसी ने इसे आपके पास बैठे व्यक्ति पर इस्तेमाल किया, लेकिन वह इसके प्रति संवेदनशील नहीं है। अब यह आपको मिल सकता है क्योंकि आप उसके बगल में बैठे हैं। यह बस ऐसा है कि जब सड़क पर दो लोग एक दूसरे पर गोली चला रहे हों, तो उनका इरादा आपको गोली मारने का नहीं है, लेकिन गोली आपको लग सकती है। इसी तरह ये चीजें भी हो सकती हैं। इसका लक्ष्य आप नहीं हैं, लेकिन हो सकता है कि आप गलत समय पर गलत जगह पर हो। ऐसी चीजों को लेकर बहुत ज्यादा डर पालने की जरूरत नहीं है, लेकिन माला उससे एक तरह का कवच होती है।